Hello and welcome to the studio. Apollo hospital को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। फोर थ्री डबल वन पर हमने इसके अंदर अपनी एक बाइंग पोजीशन एक्टिव की है। सो फोर थ्री डबल वन, ये देखिए दो सौ क्वान्टिटीज़ के साथ हमने अपना ये आज का ट्रेड एग्जीक्यूट किया है and three thousand two, two thousand nine hundred, three, three thousand two hundred के अराउंड का हमारा प्रॉफिट इसके अंदर चल रहा है अपोलो हॉस्पिटल। देखिए डे टाइम फ्रेम का level and lower time frame, ये तो सारी चीज़ें होंगी ही। इसके अलावा जो एक चीज़ हमें आपको बतानी है कि कोई भी एक ट्रेड जब हम एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो कैसे हम Breakout होने से पहले उसके अंदर अपनी एंट्री ले सकते हैं, या Breakout होने की जो संभावना है उस दिशा में हम लोग कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, इसके ऊपर मेन डिस्कशन आज के दिन होगा अपना। तो रीडिंग करने के पीछे का हमारा आज का पर्पज़ क्या है कि कैसे Breakout होने से पहले किसी ट्रेड को हम देख सकते हैं, इसको समझने की कोशिश करेंगे। होता क्या है कि Breakout हो जाने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करना और Breakout होने से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट करना, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है। यहाँ पर हम ये मान के चलते हैं कि ये Breakout होने से पहले का ये ट्रेड एग्जीक्यूशन है या Breakout के बाद का है। अब कोई भी एक हमारा सपोर्टिव एरिया है, सपोर्ट लाइन है, प्राइस हमारा इस एक लेवल पर आकर के बार बार सपोर्ट ले रहा है, किसी एक जगह से सपोर्ट ले रहा है। मे भी चांस है कि Breakout हो और प्राइस हमारा सीधे नीचे की दिशा में गिर जाए। अगर ये गिरा तो हो सकता है कि रिट्रेसमेंट इसके अंदर ना हो और प्राइस हमारा डायरेक्ट गिर ही जाए। हो सकता है कि प्राइस हमारा गिरे और इसके अंदर रिट्रेसमेंट ना हो। ये पहला फायदा होता है Breakout से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। दूसरा जिसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि किसी भी एक ट्रेड के अंदर कोई बड़ा मूव जब आता है ना, तो वो तभी आता है जब कि उसके अंदर आप कोई Breakout कैच करो। Breakout से पहले आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो कैच करते हैं मूव्स, बड़े-बड़े मूव्स कैच करते हैं, इसके पीछे का रीज़न ये होता है कि Breakout से पहले कैसे जज कर सकते हैं हम लोग किसी भी Stock में होने वाली मोमेंटम्स को। अब अगर हम Breakout होने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करें, जैसे कि ये तो हो गया कि पहले हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया, अब अगर हम बाद में एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या बनती हैं।
प्राइस क्या कर रहा है कि
इस लेवल के नीचे इसने Breakout दे दिया, हो सकता है कि ये जो बड़ा सा मूव हुआ ये इतना बड़ा हो जाए कि इसके बाद में प्राइस यहाँ से मेरा साइडवे हो जाए, या फिर अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हमारे लेवल पर ये पहुंचे ही ना। अगर लेवल पर नहीं पहुंचेगा तो फिर हम इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते बिकॉज रिट्रेसमेंट ही नहीं हुई है। तो Breakout से पहले जब हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना होता है तो जिस भी Stock के अंदर ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होती है या आपकी कन्विक्शन ज़्यादा होती है उसी में हम लोग कैच करते हैं। ये रिस्की है बट बहुत अच्छे अच्छे मूव हम लोग इसके थ्रू कैच कर सकते हैं। आज इन्हीं मूव्स को देखने की कोशिश करेंगे अपने ट्रेड के माध्यम से अपोलो हॉस्पिटल से। तो आइए शुरू करते हैं। एंड अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को Subscribe करना और TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। कल रात में हमने दो तीन स्टॉक्स दिए थे जिसमें से एक हमने दिया था O F S S. O F S S ने आज करीब चार पाँच परसेंट का मोमेंटम दिखाया है। इसके अंदर जस्ट हमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी थी, तो बाइंग जहाँ से हमने बोला था यहाँ पर आप TELEGRAM CHANNEL पर देख सकते हो कि क्या लेवल हमारे थे फिलहाल। इसके अंदर के जो मोमेंटम से देखिए साढ़े तीन चार परसेंट के मूवमेंट हमें इसने शो किए हैं। ओके, बढ़ते हैं सीधे अपने Stock के ऊपर। हमें आज के दिन जो कैच करना है, जो Breakout कैच करना है, सबसे बड़ा तो Breakout होगा हमारा नाइन फिफ्टीन का हाई एंड दूसरा होगा इस ब्लैक वाली कैंडल का हाई।
ओके, ये दो लाइन्स हो गई हैं। इसके अलावा जो एक सबसे बड़ी हमारी कैंडल बन जाती है डे में, जिस कैंडल ने सबसे पहले वॉल्यूम इंक्रीज की है, यहाँ पर देखिए आप वॉल्यूम्स लगातार कम होती चली जा रही हैं। कैसे? 915 पर जो वॉल्यूम आई है, 920 पर जो वॉल्यूम आई है, 915, 20, 25, 30, ये और ये देखिए लगातार वॉल्यूम्स मेरी कम हो रही हैं। ये पहली वो कैंडल जिसने वॉल्यूम इंक्रीज की है, ये कैंडल मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल बन जाएगी। किस तरह से इसका यूज हम कर रहे हैं, अगर प्राइस इस कैंडल के ऊपर, अगर हम इसको इंपॉर्टेंट कैंडल मान करके चलते हैं तो प्राइस ने अगर इस कैंडल के ऊपर हमें मोमेंटम्स दिखाई तो अच्छा मूव मार्केट शो। ये वाली जो स्विंग है बहुत ज़्यादा हद तक चांस रहता है कि प्रोटेक्टेड रहे। अगर प्राइस ने अप साइड के किसी रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है तो वापस प्राइस हमारा नाइन नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल तक आएगी, ऐसी एक्सपेक्टेशन बहुत कम रहती है। इस वक्त हम ये मान करके चलते हैं 920 की कैंडल हमारा रेजिस्टेंस लेवल है और प्राइस हमारे एग्जैक्ट उन्हीं लेवल्स के पास में रिजेक्शंस ले रहा है। अब चलते हैं डे टाइम फ्रेम पर, which is major time frame, and सारे एनालिसिस हम लोग इन्हीं टाइम फ्रेम्स के अकॉर्डिंग करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो हम करेंगे, सारी लाइन्स को हम डिलीट कर देते हैं। लो से अप साइड के मोमेंटम्स को जब हम लोग देख रहे हैं तो जो कल की हमारी लास्ट कैंडल बनी है, बिकॉज हमारी इस वाली एक कैंडल ने, ये वाली जो है कैंडल आप देख रहे हो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की कैंडल, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की कैंडल हमारी एक रेजिस्टेंस लेवल की कैंडल है और कल इस रेजिस्टेंस का अप साइड की तरफ Breakout कर दिया गया है क्लोजिंग के साथ में। अब आप देखिए कि जब हम बैक डाटा रिफ्रेश करते हैं, पीछे की तरफ जाते हैं, तो इस लेवल पर आपको रेजिस्टेंस पॉइंट मिल जाएंगे कुछ। प्राइस आपका इन्हीं लेवल को Breakout करके अप साइड की तरफ गया। सेम लेवल को और हम ज़्यादा आगे की तरफ स्ट्रेच करेंगे तो देखिए ये लेवल हमारा रेजिस्टेंस लेवल है, ये देख पा रहे हैं। प्राइस इसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करके आपको अच्छा मोमेंटम दिखाता है और जब इसको Breakout करता है नीचे की दिशा में तो इसके अंदर डाउन साइड के मोमेंटम्स आते हैं। High again high low high low, ये देख रहे हैं किस तरह से प्राइस यहाँ पर सपोर्ट ले रही है करके, अगेन सपोर्ट Breakout कर देने के बाद में मोमेंटम्स। आज भी जो हम मार्केट को देख रहे हैं फोर्टी टू फिफ्टी थ्री के आसपास है ना। आप देखिए इन सभी ड्राइंग्स को हम रिमूव करते हैं और आगे की तरफ आइए, ये रेजिस्टेंस लेवल आपको शो हो रहा है, इसको और आगे की तरफ हम इंक्रीज कर देते हैं। मतलब कि ये एक मेजर हमने सपोर्ट ड्रॉ कर लिया है जिसको कि मार्केट ने ब्रेक करके डाउन साइड का मोमेंटम हमें शो किया था। अब कल क्या हुआ है कि प्राइस ने हमारी इस एक कैंडल के ऊपर जाकर के क्लोजिंग दे दी। अब अगर प्राइस को नीचे की दिशा में गिरना है तो इसे क्या करना होगा कि आज की जो कैंडल्स हमारी फॉर्म हुई है, ये हमारा कल का रेजिस्टेंस लेवल है। अब प्राइस क्या कर रहा है कि कल के लेवल के नीचे आकर के अगर इसने ट्रेड एग्जीक्यूट करना शुरू कर दिया, मतलब ट्रेड करने लगा, तो इस तरह से अगर मार्केट हमारी नीचे की दिशा में गिरी, मतलब इसने 915 का लो ब्रेक कर दिया, बट वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन यहाँ पर बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। अगर वॉल्यूम्स मेरी कमज़ोर होती चली जा रही हैं तो फिर यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के कंफर्मेशंस नहीं है, प्राइस कहीं से भी पलट सकता है, बिकॉज वॉल्यूम्स के अंदर जो स्ट्रांगनेस है वो हमें शो नहीं कर रही है मार्केट, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं।
और प्राइस क्या कर रहा है, प्रीवियस डे के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वहां से अगर ये सपोर्ट फाइंड कर रहा है, 915 के लेवल के नीचे आकर के अपने लोस को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अब हम इसके अंदर देख क्या रहे हैं कि कल मार्केट ने जिस लेवल के ऊपर जाकर के क्लोजिंग की थी वो एक स्ट्रॉन्ग लेवल था, और आज जो हमको प्राइस के अंदर देखना है ट्रेड करने के लिए जो लेवल्स आइडेंटिफाई करने हैं वो कल के लेवल के हाई के ऊपर ही होंगे। शॉर्ट सेलिंग हम करेंगे नहीं बिकॉज डे टाइम फ्रेम पर ये हमें स्ट्रॉन्ग लग रहा है। अगर मार्केट को नीचे की दिशा में गिरना है तो ये गिर जाए, सपोर्ट ब्रेक करते गिर जाए, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। जरूरी नहीं है कि कल इसने हाई पर जाकर भी क्लोज कर दिया था तो आज ये ऊपर ही जाएगा, ये गिर भी सकता है। लेकिन गिरने के स्ट्रक्चर्स क्या होंगे, कैसे मार्केट गिरेगी, ये अपने लोस को ब्रेक करेगा, 915 के नीचे आकर क्लोजिंग कर दे और इसके भी नीचे आकर के प्राइस जब ट्रेड करने लगे, वॉल्यूम्स यहाँ पर आपको ज़्यादा शो करेगी मार्केट। लेकिन अगर प्राइस हमारा नीचे जा रहा है और वॉल्यूम्स भी नीचे गिर रही हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। इसको आप देखिए 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जब आप अपोलो हॉस्पिटल के अंदर आओगे तो देखिए क्या हो रहा है। एक तो एक कल का हमने हाई मार्क कर लिया और इस वाली रेंज को हम डिलीट कर देते हैं। 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए कि मार्केट ने किया क्या है। कल का ये हाई मेरा मार्क्ड है, इस पे देखिए 915 का लो हमने मार्क कर लिया और जैसे ही मार्केट 915 के नीचे गई इसने हमें रिवर्सल्स के साइन दे दिए। प्राइस यहाँ से रिजेक्ट होने की कोशिश करें। पिन बार्स देख रहे हैं कितनी बड़ी बड़ी बनी है और सेम लेवल पर हमको हमारी फॉर्मेशंस दिख गई। अब जब आप वॉल्यूम्स को देखोगे तो वॉल्यूम्स में देखिए क्या हो रहा है। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है ना कि हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे की दिशा में बढ़ रहे हैं। अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो ये क्या करेगा ना, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा। अप में गया मार्केट, फिर से इसने रेजिस्टेंस बनाया, ये फिर से रेजिस्टेंस, फिर ये, फिर से रेजिस्टेंस, फिर ये, मतलब रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि सपोर्ट्स फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर हमको हमारी फॉर्मेशंस दिखी, कल के कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स देखे, कल का हमारा हाई पॉइंट दिख गया प्राइस उसके ऊपर। डे की जो सबसे पहली वॉल्यूम बढ़ी है हमारी वो ये वाली है, यानी कि अब हम इसके ऊपर भी जा सकते हैं। समझ पा रहे हैं, मतलब प्राइस नीचे की दिशा में जाने की बजाय अप में जाने के सिम्टम्स दिखा रहा है और डाउन साइड के मोमेंटम्स को कहीं ना कहीं रिजेक्ट कर रहा है। दोनों ही चीज़ों को कोरिलेट करने की कोशिश कीजिएगा आपस में। हम लोग क्या कर रहे हैं कि Breakout से पहले देख रहे हैं यहाँ पर कि किस तरह से ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब देखिए हमने क्या बोला था कि अगर लीजिए <laughs> इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर प्राइस के मोमेंटम्स, बट ट्रेड हम लोगों ने पहले एग्जीक्यूट किया है अपना। अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। 915 के लेवल के नीचे रिजेक्शंस और अगेन 915 की रेंज के अंदर किस कैंडल ने जाकर के क्लोजिंग कर दी है, दस बजकर बीस मिनट की कैंडल, 10:20 की कैंडल ने क्लोजिंग कर दी और दस बजकर बीस मिनट की कैंडल के ऊपर देखिए प्राइस किस तरह से रिजेक्ट हो रहा है। अब अगर इसके ऊपर मार्केट निकलती तो ये मेरा एंट्री का कंफर्मेशन हो। हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना है वो 4307 के ऊपर में करना है और जो स्टॉप लॉस हम लगाएंगे वो यहाँ पर जो वॉल्यूम इंक्रीज हुई है हमारी 945 की, दोनों ही कैंडल हमारी इंपॉर्टेंट है ये वाली। तो यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस बनाया और जो अपनी एंट्री ली है वो 4307.95 के ऊपर 4311 की हमारी एंट्री है, 4311 ये हमारा ट्रेड एग्जीक्यूशन की जगह है। इस जगह पर हमने अपना ट्रेड लिया है और अब प्राइस देख रहे हैं ना किस तरह से अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करते करते अपसाइड की तरफ आ रहा है। सबसे पहले इसने क्या किया कि 915 के लेवल के अंदर जाकर के क्लोजिंग कर दी, नीचे हमारी फॉर्मेशन फॉर्म कर दी। डे टाइम फ्रेम पर भी हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है। इसके बाद में 945 के लेवल को भी अपसाइड की तरफ Breakout कर दिया, जिसके थ्रू हमने अपना स्टॉप लॉस फाइंड किया। और अभी प्राइस ने क्या किया है कि हमारी इस कैंडल के ऊपर में जाकर के भी मोमेंटम करना स्टार्ट कर दिया विद वॉल्यूम।
समझ पा रहे हैं? अब अगर इसको नीचे की तरफ गिरना होता है, फिर से वही बात है ना कि नीचे की तरफ गिरना होता है ये गिर जाता है, लेकिन इसकी जो मोमेंटम है ये अपसाइड की तरफ जा रहा है। इस वक्त देखिए जो प्राइस हमारा मूव कर रहा है नाइन फिफ्टीन के हाई पर, यहाँ देखिए वॉल्यूम्स किस तरह से इंक्रीज हो रही हैं, तो वॉल्यूम्स के अच्छे मोमेंटम्स में देखने को मिलेंगे। मोमेंटम्स काफ़ी अच्छे हो रहे हैं और टारगेट्स जो हम आज के लिए इसके डिसाइड करेंगे वो forty four, forty four hundred के हमारे टारगेट्स होंगे। मार्किंग्स को क्लोज करते हैं एंड मोमेंटम्स काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, प्राइस अपसाइड की तरफ जा रहा है और हाई टाइम फ्रेम की जो रेजिस्टेंस है उसको भी मार्केट ब्रेक कर रही है। चलने देते हैं Stock को, कोई बड़ा सा मूव होता है। अच्छा, यहाँ पर ऑर्डर बुक देख लीजिए। ऑर्डर बुक में जो स्टॉप लॉस हमारा लगा हुआ है four two nine six point one five का हमारा स्टॉप लॉस है टू हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का, और फोर थ्री डबल वन पर हमारी जितनी भी क्वान्टिटीज़ हैं टू हंड्रेड क्वान्टिटीज़ सभी का ऑर्डर हमारा एग्जीक्यूटेड है। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं and perfect four two nine six point one five. Okay, so position book में आते हैं, फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड के अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है। कोई बड़ा मूव होता है या हमको एक्टिविटी करते हैं इसके अंदर तो इन्फॉर्म करते हैं। Hello Traders, मॉर्निंग से अपोलो हॉस्पिटल के अंदर हम बैठे हुए हैं एक अप साइड के मोमेंटम्स के एक्सपेक्टेशन में, बट प्राइस के अंदर क्या हुआ था, Breakout आया, एक अच्छा मूव हमको मार्केट ने यहाँ पर दिखाया, बट पूरा Stock साइडवे हो गया। हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि प्राइस के अंदर मूवमेंट्स अप साइड के होने चाहिए और जहाँ से हमने अपनी एंट्री ली प्राइस दोबारा उसके नीचे आया नहीं है, बट हाँ साइडवे हो गया है वो। अब आप चाहे जितनी भी अच्छी तरह से प्राइस को एनालाइज कर लो, बट जब कोई Stock साइडवे होता है तो आप उसके अंदर बाइंग करो स्टॉप लॉस जाएगा, शॉर्ट करो तो स्टॉप लॉस जाएगा। ये वाली हमारी एक कैंडल है बारह बजकर पाँच मिनट की कैंडल से, इससे जब नीचे प्राइस दोबारा आया है तो फिर वापस गया नहीं है, तो हम साइडवे मार्केट के ही अंदर रुके हुए हैं। और आज का जो अपना प्रॉफिट है थ्री थाउजेंड के अराउंड हमने इसके अंदर कुछ प्रॉफिट अभी चल रहा है, अभी बुक नहीं किया है, हालांकि अभी बुक करने का टाइम है, अब यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। देखिए आप चाहें, आपका काम है, हमारा भी काम है, सिर्फ और सिर्फ अपने प्राइस को एनालाइज करो, क्वांटिटीज कैलकुलेट करो, बाई करना है तो बाई, शॉर्ट करना है तो शॉर्ट, करने के बाद स्टॉप लॉस लगाइए, चुपचाप बैठ जाइए, जाने दीजिए, ये हमारे हाथ में थोड़ी ना, हमारा काम है एनालिसिस करने का। ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने एक बार बोल दिया कि प्राइस ऊपर जाएगा तो वो ऊपर ही जाएगा। तो जब अगेंस्ट में मार्केट जाएगी तो मेरे पास स्टॉप लॉस मेरा सेफ होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए ऑर्डर बुक में आप देखोगे तो stop loss four twenty nine, four two nine six point one five, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। अगर कुछ होता है तो हमारा स्टॉप, और लास्ट तक स्टॉप लॉस गया नहीं, तो अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं, चुपचाप यहाँ से बाहर निकलेंगे। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर जो हमारा है इसको कैंसिल करेंगे। पेंडिंग पड़ा हुआ है four two nine six point one five, इसको कैंसिल कर दिया। ओके, ऑर्डर कैंसिल है एंड पोजीशन बुक में चलते हैं। थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है अपना, तो अभी इसको बुक करने का टाइम है।
निकल गया, लीजिए सारी क्वान्टिटीज निकल गई अपनी। अब इनको जहाँ जाना है जाए, <laughs> मेरे तो किसी काम का नहीं है क्योंकि स्क्वायर ऑफ टाइमिंग भी अब ख़त्म हो चुकी है और पूरी तरह से हम लोग ट्रेड से बाहर हैं। तो थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट, हालांकि कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है थ्री थाउजेंड का, लेकिन स्टॉप लॉस हिट करवाने से तो अच्छा ये है कि हम थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट लेकर के निकल रहे हैं। थैंक्स एंड अब कल मिलते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए thanks, good bye and we will meet again.